सेक्योरिटी मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन हैं. इससे संबंधित सभी दस्तावेजों, डॉक्युमेंट्स को निवेश करने से पहले ध्यान से पढ़े. प्रेंड क्या लगता है? मुझे क्या दिखता है? हमारा जो आज का लोग था 21-900 के असपास है. यह हमारा स्ट्रॉंग सपोर्ट सुन सा, वहीं से बांस मिला है. और एक अपों मिला है और क्लोस मिला है करीब 22-200 के असपास. अब लगता है मुझे कि यहां पर एक डबल टॉप तो मार्केट 22-400 भी दिखेंगे by the end of the year, financial year के दिने. यह भी था एक possible idea है. मुझे weakness नहीं नजर आती है. हो सकता है अगर early morning में gap up कुले, थोड़ी weakness होगी. अगर gap down मिलेगा तो एक buying आएगी. लेकिन मुझे लगता है यहां पर 22-300 जो है zone, यहां पर थोड़ा struggle करेगा, फिर अगर पूश्यक 22-200 जाएगा, अगर वो पर कर लेगा तो 22-400 जोड़ा tricky NFT यहां पर. बैंग NFT क्या लगता है? बैंग NFT पर भी वह है कि अब तक तो structurally weak नजर आते हैं. हमारा zone ता 46,800 उसके आसपरासी बंद हो है. अच्छी बात है. यहां पर मुझे दो gaps में जर आते है, sign of strength लगता है, इसमें अपकों मिलना चाहिए, बैंग NFT में. अगर ऐसा कुछ होगा, तो 47,300 भी जा सकता है. एक दो दिनों में, मत तुस्डे, बैंश्टे, थर्स्डे तक. और 47,300 पार कर लेगा, तो फिर तोड़ा और ऊपर 47,500. लेकिन वो बात में देखेंगे. फिलन तो हम Tuesday जोगी बात कर रहे. क्या पाप या ग्यापकाउन तो होगा, क्योंकि मंडे चुटी है. पस माप कीजिए पॉइंट्स और टीड कीजिए पॉइंट्स, क्योंकि बाव ब्रभवान है.